Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 28th of August 2021. तो गाइस आज है तारीख 28 अगस्त 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सेंट किट्स एंड नेविस को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना। फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। यहाँ पर चर्चा हो रही है एक मीटिंग के बारे में। तो जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, ये जल्द ही एक मीटिंग को चेयर करने वाली हैं और वो मीटिंग किसकी होगी, वो होगी financial stability and development council की। अब यहाँ पर मेन फोकस ये रहने वाला है कि जो इन्वेस्टमेंट को लेकर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके ऊपर छूट दी जा सके, साथ ही साथ जो इन्वेस्टमेंट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा इंकरेज किया जा सके, बढ़ावा दिया जा सके। और एक दूसरा मेन फोकस रहने वाला है, गवर्नमेंट का प्लान यह है कि जो एसेट मोनेटाइजेशन वाला कॉन्सेप्ट है इसको बहुत ज़्यादा आरामदायक तरीके से आगे हम लोग लेकर बढ़ सके। इसका मतलब क्या है, आपको मालूम होगा अभी हाल ही में सरकार ने एक प्लान को लॉन्च किया है, वो है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। अब जो ये नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है ना, ये वाला आर्टिकल आज के एडिटोरियल पर भी आया है, वहाँ पर मैं डिटेल में बताने वाला हूँ क्या है ये एग्जैक्टली, बहुत सारी चीज़ें भी हम लोग वहाँ पर कवर करेंगे, बट अभी यहाँ पर समझने के लिए समझ लेते हैं। ये जो नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है इसमें मेन फोकस रहने वाला है कि सरकार कुछ टाइम के लिए अपने एसेट्स को बेच देगी प्राइवेट सेक्टर को और वहाँ से पैसा कमाएगी। आने वाले टाइम पर टारगेट ये रख रखा है कि आने वाले चार साल के अंदर लगभग छः लाख करोड़ रुपए सरकार यहाँ पर कमाने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है ये इसको आगे कैसे बढ़ाया जा सकता है, कितने आराम तरीके से हम लोग इसको आगे लेकर चल सकते हैं इस प्रोसेस को, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर इस मीटिंग में बहुत सारे रेगुलेटर्स होने वाले हैं, for example R B I, SEBI, P F R D A, I R D A और फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स होने वाले हैं। ये सब इस काउंसिल के पार्ट हैं और यहाँ पे ये फोकस करेंगे जो इन्वेस्टमेंट है हमारे कॉर्पोरेट बॉन्ड मार्केट के अंदर उसको किस तरीके से एंकरेज किया जा सके। ओके, तो ये छोटा सा आर्टिकल है, इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है।
इस आर्टिकल को हम लोग आगे भी डिस्कस करने वाले हैं एडिटोरियल सेशन पर, तो आगे बने रहना। आगे सेकंड आर्टिकल आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला आर्टिकल हमारा जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट निकल कर आएगा। अब इस आर्टिकल में बात की गई है जो डीपर बील है उसको इको सेंसिटिव जोन का नोटिफिकेशन मिल चुका है, उसको नोटिफाई कर दिया गया है as a eco sensitive zone. तो यहाँ पर इस आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे डीपर बील क्या है, इको सेंसिटिव जोन क्या है, इससे क्या फ़ायदे होंगे, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो ये बात है पच्चीस अगस्त की, ministry of environment forest and climate change ने नोटिफाई करा है eco sensitive zone of Deepor Beel wildlife sanctuary. जो ये डीपर बील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पर लोकेटेड है, ये आपको गुवाहाटी साउथ वेस्ट रीजन में देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर इसके बारे में पहले हम कुछ चीज़ें कवर कर लेते हैं। तो यह आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया। तो जो डीपर बील है इसकी लोकेशन कहाँ पर है, तो लगभग आप कह सकते हो जो गुवाहाटी है उसके साउथ वेस्ट वाले रीजन में यहाँ पर ये डीपर बील आपको देखने को मिल जाएगा। बील का एक्चुअली मतलब होता है वेटलैंड, एक बड़ा सा लेक वगैरह टाइप का आप कह सकते हो। तो एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एक बड़ी सी एक्वेटिक बॉडी आपको ये देखने को मिल जाएगी डीपर बील की। तो यहाँ पर इसको एक तरीके से एक वेटलैंड के तौर पर ही बोला जाता है आसाम में। ओके, उसके बाद यहाँ पर देखो जो डीपर बील है एक तरीके से इसको वन ऑफ द लार्जेस्ट और इंपॉर्टेंट रिवराइन वेटलैंड बोला गया है ब्रह्मपुत्रा वैली के अंदर, ठीक है। जो Brahmaputra valley of lower Assam है उसमें यहाँ पे बोला जाता है एक बहुत बड़ा सा ये एक बहुत बड़ा रिवराइन है। ओके, आगे हम लोग बात करेंगे इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर ये जो डीपर बील है यहाँ पर क्या-क्या फ्लोरा और फौना पाया जाता है, मतलब कौन से पेड़ पौधे प्लस कौन से जानवर पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फ्लोरा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये एक्वाटिक रीजन है, ठीक है, एक्वाटिक वेजिटेशन से कवर किया गया है, जैसे कि वाटर हेसिंथ यहाँ पर मिल जाएगा। वाटर हेसिंथ एक तरीके से पूरी जो है परत अपनी जमा लेता है इस पूरे झील के ऊपर। उसके बाद एक्वाटिक ग्रासेस, पानी में उगने वाली घासें हो गई या वाटर लिलीज हो गए, तो इस टाइप के यहाँ पर ये आप कह सकते हो कि फौना हमें देखने सॉरी फ्लोरा देखने को मिलता है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो कि पानी के अंदर ग्रो होते हैं। वाटर हेसिन मैंने आपको बताया, वाटर लेट्यूस हो गया, duckweed, tape grass, hydrilla, water bindweed, ये सारे ऐसे एक्वेटिक प्लांट्स हैं, ये सारे ऐसे पौधे हैं जो कि पानी के अंदर ग्रो करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद और भी बहुत सारी ट्री स्पीशीज़ हैं, यानी कि पेड़ की प्रजातियां हैं, जैसे कि आप कह सकते हो कि जो आप इसके पास में नियर बाई डेसिडियस फॉरेस्ट है, वहाँ पर आपको बहुत सारी प्रजातियाँ देखने को मिल जाएंगी पेड़ की। टीक हो गया, बनियान हो गया, उसके बाद सिल्क, कॉटन ट्री, ये सारे ट्रीज़ भी देखने को मिल जाते हैं थोड़ी सी दूर पर ही। उसके बाद फौना की अगर हम लोग बात करें तो कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, तो यहाँ पर huge number of residential birds पाई जाती हैं, बहुत सारी चिड़ियाँ वगैरह आती रहती हैं और पाई जाती हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये नंबर ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स को भी शेल्टर प्रोवाइड करवाता है, जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारी चिड़ियाँ वगैरह यहाँ पर माइग्रेट भी करती हैं हर साल, ठीक है, जैसे कि साइबेरियन क्रेन हो गया, उसी टाइप से और भी बर्ड्स वगैरह आती रहती हैं। उसके बाद कुछ यहाँ पर एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं, मतलब ऐसी प्रजातियाँ जो कि काफ़ी हद तक खतरे में हैं, जिनको आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर डाल रखा है, ठीक है, मतलब काफ़ी खतरे में है, उनको बचाया नहीं गया तो उनकी प्रजाति खत्म हो जाएगी। और यहाँ पर कौन कौन से वो जानवर है, वो है स्पॉट बिल्ड पेलिकन हो गया, लेसर एडजुटेंट स्टॉर्क हो गया, Baird's pochard, white bellied eagle और ग्रेट एडजुटेंट स्टॉर्क हो गया। तो यहाँ पर ये सारे जानवर हैं जो कि पाए जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी एक्वेटिक प्रजातियाँ भी पाई जाती हैं। एक्वेटिक प्रजातियों के अंदर लगभग 20 एम्फीबियन है, 12 छिपकलियाँ हो गई और 18 सांप हो गए, इस टाइप की अलग अलग प्रजातियाँ पाई जाती हैं। 6 टर्टल और टॉइस की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, तो आपको ध्यान रखना है। ओके, अभी हाल ही में चर्चा में था क्योंकि कंसर्न में आया, इसको लेकर काफ़ी हद तक चिंता पैदा हो गई थी ये डीपर बील को लेकर। क्यों? क्योंकि जो हाइड्रोलॉजिकल एक्सपर्ट है इनके अकॉर्डिंग यहाँ पर यह बोला गया जो ये वेटलैंड का एरिया है ना, ये लगभग कम हो गया है पहले से। ये नाइनटीन एटीज़ में 6000 हेक्टेयर के आसपास हुआ करता था, लेकिन ये कम होकर आज के टाइम पर 4014 हेक्टेयर के आसपास हो चुका है। ये हमें पता चला है सैटेलाइट इमेज के थ्रू। लेकिन क्वेश्चन ये है इसके पीछे के कारण क्या हो सकते हैं, कम होने के पीछे के कारण। तो सबसे पहले यहाँ पर यह है कि इस वेटलैंड ने अपनी कनेक्टिविटी थोड़ी सी खो दी है। ये छोटी छोटी रिवर्स है, कालमोनी, कोन कोनाजन, बसेस था तो अलग अलग रिवर से ज्वाइन करता था, तो लेकिन तो ज्वाइन करता था तो ये कनेक्टेड तो था उन रिवर से, लेकिन उसने अपनी कनेक्टिविटी खोई है, उसकी वजह से यहाँ पर ये थोड़ा सा छोटा होता हुआ नजर आएगा। ओके, तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। क्वेश्चन ये है कि इस डीपर बिल को क्या कर दिया गया है, इस डीपर बिल को नोटिफाई किया गया है as a econo eco sensitive zone. अब इको सेंसिटिव जोन कौन डिक्लेयर करता है, सबसे पहली चीज़ जो कि क्वेश्चन बन सकता है, वो डिक्लेयर किया जाता है ministry of environment forest and climate change के द्वारा। ओके, और ये भी एक एक्ट के अंडर में यहाँ पर नोटिफाई करता है। वो एक्ट कौन सा है, वो है आप कह सकते हो कि जो इनका एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है, इसके अंडर में यहाँ पर ये काम करता है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर मेन फोकस ये रहता है, देखो मान लो अब यहाँ पर इसको इको सेंसिटिव जोन के अंदर नोटिफाई किया गया, तो यहाँ पर जो भी एक्टिविटीज़ चल रही होंगी, जैसे कोई कमर्शियल माइनिंग चल रही हो, फैक्ट्री वगैरह का इंडस्ट्री का काम चल रहा होगा, कोई यहाँ पर प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है, उन सबको रोका जाएगा। ठीक है, उन सबको रोका जाएगा ताकि पॉल्यूशन वगैरह ना फैल सके वहाँ पर, इसके ऊपर फोकस किया जाएगा। प्लस वहाँ पे बहुत सारी जो एक्टिविटीज़ हैं वो परमिट करी जाएंगी, जैसे कि यहाँ पर आप, आप लोग रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल कर सकते हो, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी का इस्तेमाल कर सकते हो, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर परमिट करी जाएंगी। तो आपको ध्यान रखना है जो चीज़ें बुरी हैं उनको प्रोहिबिट किया जाएगा, जिससे नुकसान हो सकता है इस एरिया के अंदर, उनको रोका जाएगा। ठीक है, जहाँ पे इस जिन चीज़ों से एरिया आगे निकल सकता है और ज़्यादा, उनको परमिट किया जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर होंगी, तो आपको ध्यान रखना है। वो सब होता है इको सेंसिटिव जोन के अंदर। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे मॉडर्न हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बात करी गई है भीमा कोरेगांव केस के अंदर जो भी एक्यूज्ड लोग थे, जिनके ऊपर काफ़ी सारे केसेस लगे थे, एलिगेशंस लगे थे, वो सब सड़ रहे हैं तीन साल से जेल के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पर आप कह सकते हो इसमें बहुत सारे लोग कॉलमनिस्ट थे, वर्नर गोंसाल्वेस थे, कार्टूनिस्ट थे, एक्टिविस्ट थे, ये सब यहाँ पे सड़ रहे हैं। ये एक इंसिडेंट हुआ था, एक बवाल हुआ था एक जनवरी 2018 में। ठीक है, अब जब ये एक बहुत बड़ा वॉयलेंस हुआ था, एक तरीके से हिंसा हुई थी एक जनवरी 2018 में, तो फिर क्या हुआ था उसके बाद जो इस हिंसा के पीछे वाले लोग थे ना, उन सबको अरेस्ट करा था पुणे पुलिस ने। ठीक है, लगभग सात महीने बाद, और आप कह सकते हो आप तीन साल होने वाले हैं, तीन साल से लोग जेल में सड़ रहे हैं, तो उसके बारे में आर्टिकल दिया गया है। तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे तो ये कौन सा वॉयलेंस हुआ था, कौन सी हिंसा हुई थी जिसमें यहाँ पर ये लोगों को जेल में डाला गया। प्लस उसके बाद यहाँ पर ये भीमा कोरेगांव केस क्या है, भीमा कोरेगांव वाले ही यहाँ पर ये एक्यूज्ड करे गए हैं। तो आपको समझना होगा पहले इस केस को, मतलब यहाँ पर जो ये भीमा कोरेगांव वाला पूरा का पूरा बैटल हुआ था, हिस्ट्री हुई थी, इसको हम लोग थोड़ा सा समझेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इन चीज़ों को आगे कनेक्ट करेंगे, क्योंकि आर्टिकल बहुत लंबे समय से लगातार न्यूज़ में कवर किया जा रहा है। तो भीमा कोरेगांव बैटल एक हुई थी, ठीक है, एक युद्ध हुआ था। तो ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, प्लस जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो एक ये युद्ध हुआ था किस किस के बीच में, भीमा कोरेगांव के, ठीक है। भीमा, पहली बात मैं आपको बता दूं, भीमा कोरेगांव में ये बैटल हुआ था। एक गांव है पुणे के अंदर, वहां पर ये लड़ाई हुई थी। अब ये किस किस के बीच में हुई थी, तो एक तरफ पेशवा फोर्सेस थे और दूसरी तरफ ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, इन दोनों के बीच में ये लड़ाई हुई थी। आगे मैं आपको बताता हूँ इसमें एग्जैक्टली क्या क्या हुआ। अब आपको तारीख याद रखनी है, पहली बात तो ये लड़ाई हुई थी एक जनवरी अट्ठारह सौ अट्ठारह में, ठीक है। हुआ क्या था इस, इस लड़ाई के अंदर, मैंने जैसे बताया एक तरफ पेशवा फोर्सेस थे और दूसरी तरफ ब्रिटिश आर्मी थी। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये हो गई कि ब्रिटिश आर्मी के अंदर सारे दलित सोल्जर्स आ गए, ठीक है, दलित सोल्जर्स यहाँ पर जुड़ लिया ब्रिटिश आर्मी के अंदर, और फिर दलित सोल्जर्स ने मिलकर यहाँ पर पेशवा फोर्सेस के अगेंस्ट में लड़ाई करी, इनके साथ यहाँ पर युद्ध किया। अब क्वेश्चन यह है कि दलित सोल्जर्स यहाँ पर ब्रिटिश आर्मी को क्यों ज्वाइन करे, तो यहाँ पर इसके पीछे का रीज़न यह है कि जो यह पेशवा बाजीराव टू थे, इन्होंने बहुत ज़्यादा इंसल्ट किया महार कम्युनिटी की। यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो दलित सोल्जर्स, दलित लोग थे, इनको काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से परेशान किया, इनको इंसल्ट किया। तो इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने यहाँ पर ब्रिटिशर्स आर्मी को ज्वाइन कर ली और ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन करने के बाद इन्होंने पेशवा फोर्सेस के अगेंस्ट में लड़ाई करी और लड़ाई करने के बाद ये लोग जीते भी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर जो जीत हासिल कर ली, इसी वजह से इसको बोला जाता है जो ये कास्ट बेस्ड मतलब डिस्क्रिमिनेशन होता है, यानी कि जो ये कास्ट को लेकर भेदभाव होता है, इसके ऊपर जीत हासिल कर ली थी कि इन्होंने यहाँ पर दलित सोल्जर्स ने। तो ठीक है, यहाँ पर यह बताया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, एक छोटा सा आर्टिकल, मतलब छोटा सा ओवरव्यू लिया है हमने। ये एक लास्ट बैटल मानी जाती है थर्ड एंग्लो मराठा वॉर की। जब आप मराठा एंग्लो मराठा वॉर पढ़ोगे तो वहाँ पर जो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर है उसकी एक लास्ट बैटल मानी जाती है। तो इसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन याद रखनी है। अब जैसे मैंने बताया कि एक जनवरी अठारह सौ अठारह में ये बैटल लड़ी हुई थी। अब यहाँ पर ये बैटल तो लड़ी, लेकिन यहाँ पर ये जो वॉयलेंस हुआ है, अब इस आर्टिकल में हम लोग आते हैं करंट वाली सिचुएशन में। एक जनवरी अठारह सौ अठारह में ये बैटल हुई। उसके बाद यहाँ पर हुआ क्या, एक जनवरी दो हज़ार अठारह में हमने इसकी दो सौ साल दो सौ साल वाली एनिवर्सरी को हमने ऑब्जर्व किया। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब दो हज़ार अठारह में लोग वापस से जो कोरेगांव है वापस से लोग खड़े हुए, कोरेगांव में इकट्ठे हुए कि हम लोग याद करेंगे कि किस प्रकार से हमने जो ये कास्ट को लेकर भेदभाव होता है उस पर दलित सोल्जर्स ने विक्ट्री पाई थी, इसको याद करेंगे। तो सब लोग यहाँ पर खड़े हुए, एक तरीके से यहाँ पर आए, इकट्ठे हुए, सब आपस में मिले। तो यहाँ पर क्या हुआ, बहुत सारी ऐसे स्पीचेस हुई, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर भाषण वगैरह दिया गया। अब इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग हुआ क्या, एक वॉयलेंस क्रिएट हो गया। तो ये दो हज़ार अठारह में, एक जनवरी दो हज़ार अठारह में एक बहुत बड़ी हिंसा क्रिएट हुई है। तो यहाँ पर उसके पीछे ये सारे लोग थे, एक्टिविस्ट थे, पोएट थे, बहुत सारे लोग थे, ठीक है।
तो वो सब आज के टाइम पर आपको कहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जेल में देखने को मिल जाएंगे। तीन साल से जेल में सड़ रहे हैं, उनके बारे में ये चर्चा की गई। I hope आपको ये आर्टिकल क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं आगे। नाउ यहाँ पे आता है अगला आर्टिकल, चर्चा हो रही है जो अफगानिस्तान सिचुएशन है वो काफ़ी ख़राब है, ऐसे ही हमारे इंडिया ने बोली है। इंडिया ने यहाँ पर बोल दिया देखो सिचुएशन बिल्कुल भी एक तरीके से स्टेबल नहीं है, कभी भी यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। अभी आपको मालूम है एक बॉम्ब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था एक बहुत बड़ा सा, अभी आगे उसके बारे में डिस्कशन करेंगे क्योंकि वो बॉम्ब ब्लास्ट किसके द्वारा किया गया है वो सब अब यहाँ पर चीज़ें हम लोगों के पास सामने आ चुकी हैं। उसका यहाँ पे बोला गया है कि अफगानिस्तान के आज के टाइम पर जो भी गवर्नमेंट है इसके बारे में कोई क्लैरिटी है नहीं, कौन सरकार चलाने वाला है। इंडिया तो इस चीज़ के बारे में वेट कर रहा है, इंडिया वेट कर रहा है कि हम लोग देखें ये जो काबुल के अंदर गवर्नमेंट है वो कौन आती है, कौन कैसे चलाता है। आज के टाइम पर चीज़ें बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, अपने आप जो भी चल रही हैं चीज़ें चल रही हैं, लोगों को इतनी ज़्यादा परेशानी हो रही है। देखो इन सब चीज़ों के बीच में जो फंसता है वो होता है आम नागरिक। आम नागरिक को काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं आज के टाइम पर। उसके बाद यहाँ पे बोला गया जो इंडिया है उसने अपने बहुत सारे जो लोग हैं उनको इवैक्यूएट कर लिया है अफगानिस्तान से, और हमारा आज के टाइम पर फोकस यह भी कि हम लोग और भी लोगों को इवैक्यूएट करें। लेकिन अभी यहाँ पर मिस्टर बागची का एक स्टेटमेंट आया, उन्होंने बोला इंडिया अभी फेल हो चुका है, लगभग 160 हिंदू सिख्स को हम लोग इवैक्यूएट कर रहे थे, हिंदू सिख अफगान्स को, लेकिन हम लोग उनको इवैक्यूएट नहीं कर पाए क्योंकि आज के टाइम पर अफगानिस्तान कैपिटल सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो चुकी है, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ उसके बाद हम लोग इवैक्यूएट ही नहीं कर पाए। अभी यहाँ पर तालिबान ने मना कर दिया है, तालिबान एक तरीके से किसी को अलाउ नहीं कर रहा है कि अभी किसी को एवैक्यूएट नहीं किया जाएगा, तो उसके बारे में यहाँ पे आर्टिकल दिया हुआ है। आगे हम लोग फिर से डिस्कशन करेंगे। तो अफगानिस्तान के बारे में लगातार चर्चा हो ही रही है, एक डेढ़ महीना होने वाला है और ये लगातार अब तो लग रहा है अभी तो तीन चार महीने तक चर्चा होने वाली ही है। तो इसके बारे में आपको कुछ चीज़ें अपने पास दिमाग में रखनी है कि हाँ अफगानिस्तान के अंदर क्या हुआ है, कैसे हुआ है, हिस्ट्री क्या है, ये सब कुछ मैं काफ़ी बार कवर कर चुका हूँ। प्लस उसके रिगार्डिंग जितने भी रिटन फॉर्म में आर्टिकल्स हैं या नोट्स हैं मैं आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ टेलीग्राम चैनल पर। हाँ बाय the way मैं आपको बता दूँ ये जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती हैं। टेलीग्राम चैनल दो हैं, एक है Deepak Yadav Education और दूसरा है Deepak Yadav Education ब्रैकेट में नोट्स लिखा हुआ है। दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, दोनों को ज्वाइन कर लेना, दोनों पे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। जितनी भी पीडीएफ होती हैं वो आपको सब यहाँ पे मिल जाती हैं, वीडियो के नोटिफिकेशन सब आपको एजुकेशन वाले चैनल पर मिल जाती हैं। प्लस जितने भी नोट्स वगैरह होते हैं, पीडीएफ वगैरह होते हैं, जो भी चीज़ें होती हैं वो सब आपको नोट्स वाले चैनल पर मिल जाती हैं, तो उसको जाकर ज़रूर ज्वाइन कर लेना। ओके, साथ साथ यहाँ पे एक चीज़ यार मैं आप लोगों से और भी कहना चाहूँगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर इससे काफ़ी हद तक सपोर्ट मिलता है, प्लस वीडियो की रीच बहुत ज़्यादा बढ़ती है, बहुत सारे लोगों तक यहाँ पर वीडियो पहुँच पाता है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जब जब मैंने बोला है तब तक आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। एक बार मैंने बोला था, अभी तक हमारा जो हाईएस्ट है वो है टू पॉइंट टू के का, एक वीडियो पर लाइक आए हैं लगभग टू पॉइंट टू के के आसपास आए हैं, तो आज इसको रिकॉर्ड को भी तोड़ने की पूरी तरह से कोशिश करनी है। ओके, ना आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अब यहाँ पर अगला आर्टिकल साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक आता है हमारा अगेन जीएस पेपर थ्री के अंदर। चर्चा हो रही है जो इंडियन एस्ट्रोफिजिस्ट हैं उन्होंने यहाँ पर कुछ देख लिया। अब यहाँ पर क्या है, तीन जंबो ब्लैक होल्स हैं जिनको यहाँ पर देखा गया है जो कि आपस में मर्ज कर रहे हैं।
अब यहाँ पर टीम ने ऑब्जर्व किया है कि अभी दो गैलेक्सीज ही मर्ज कर रही हैं, मतलब दो बड़ी बड़ी गैलेक्सीज है जो कि आपस में मिल रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दो गैलेक्सीज कौन कौन सी हैं, एक है N G C seven seven three three, दूसरी है N G C seven seven three four. Okay, तो इनको डिटेक्ट किया गया है कि दोनों आपस में मिलती हुई नजर आ रही हैं, दोनों आपस में टकरा रही हैं, मर्ज कर रही हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया है जो भी हमारे इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिशियन है, ठीक है, इंडिया के एस्ट्रोफिजिस्ट हैं इनके द्वारा। ओके, यहाँ पर टीम ने ऑब्जर्व किया है कि दो गैलेक्सीज मर्ज कर रही हैं, दोनों के नाम क्या क्या है मैंने अभी आपको बताया। ये हमारे अर्थ के पास मतलब काफ़ी, मतलब फिर भी काफ़ी डिस्टेंस है, वहाँ पर ये प्रोसेस होता हुआ नज़र आ रहा है। उसके साथ यहाँ पर जो तीन मर्जिंग ब्लैक होल्स हैं ये भी यहाँ पर पार्ट हैं, एक तरीके से गैलेक्सीज़ के ही पार्ट थे, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। और आ, ये ये जो ब्लैक होल्स हैं ये भी यहाँ पे मर्ज करते हुए नज़र आए हैं, लेकिन बोला गया है ये काफ़ी दूरी पर हैं, ठीक है, लगभग आप कह सकते हो कि मतलब बोला गया है कि कौन से जो एंड्रोमेडा गैलेक्सी है उसके पास में आपको देखने को मिल जाएगा और ये काफ़ी दूरी पर आपको देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पास में है, लेकिन चीज़ें फिर भी क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। यहाँ पे बोला गया अगर आप पास से देखोगे तो पास से ऐसा लग रहा है कि क्या चीज़ें टकरा रही हैं, काफ़ी मतलब ये एक तरीके से ब्लास्टिंग वगैरह हो रही है, लेकिन दूर से यहाँ पर ये अच्छा लग रहा है देखने में, लेकिन ये पास से काफ़ी ख़तरनाक है, ऐसा यहाँ पर बोला गया हमारे एस्ट्रोफिजिस्ट के द्वारा। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। अब क्या होगा ना, जो संडे वाला न्यूज़पेपर होगा, मतलब कल संडे है तो कल संडे में क्या होगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर वापस से आर्टिकल आएगा। तो साइंस एंड टेक पर ये वापस आर्टिकल आएगा, तो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर दूंगा। अभी मैंने इस वजह से जानबूझ के इस आर्टिकल को कवर नहीं किया है, क्योंकि कल साइंस एंड टेक वाले पेज पर जो है आर्टिकल डेफिनेटली आने वाला है, वहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ गैलेक्सीज क्या है, ब्लैक होल्स क्या है। तो डेफिनेटली इसी वजह से मैंने जानबूझ के इस आर्टिकल को कवर नहीं किया, ताकि हम लोग आगे कल हमें वापस से कवर करना ही है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर इसको छोड़ दिया है। ओके, फिलहाल यहाँ पे हमें पता चल गया कि गैलेक्सी जो है आपस में मर्ज कर रही हैं और इस चीज़ को ऑब्जर्व किया गया है हमारे एस्ट्रोफिजिस्ट के द्वारा। ओके, गैलेक्सीज के नाम क्या है वो भी हम लोगों ने देख लिया है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर एक चर्चा हो रही है, जो सुप्रीम कोर्ट उन्होंने स्टेट से बोला, राज्यों से बोला कि आप लोगों को जो बच्चे ऐसे हैं कोविड नाइन्टीन से जो काफ़ी ज़्यादा पीड़ित हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, ऐसे बच्चे हैं जिनके माँ बाप की डेथ हुई है, जिनके माता पिता यहाँ पर गुजर चुके हैं, ठीक है, उनको आपको सपोर्ट करना होगा। और इनफैक्ट यहाँ पर जो स्टेट्स हैं वो तय भी कर चुके हैं कि हाँ इनको सपोर्ट करेंगे। अब यहाँ पर बोला गया है उनकी फ़ीस वगैरह भी पे करी जाए तो ये ज़्यादा बेटर रहने वाला है, उनके स्कूल्स की मतलब कुछ साल तक फ़ीस वगैरह भी पे करी जाए, ऐसा यहाँ पे बोला गया है, ठीक है, अकेडमिक ईयर्स की। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं कि बच्चों को सपोर्ट करने की बात की गई है, क्योंकि एक तरीके से जो भी उनके केयर टेकर थे वो रहे नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है सपोर्ट करना चाहिए। और उसके लिए आपको मालूम होगा हमारी सरकार भी एक स्टेप उठा रही है, जो पीएम केयर फंड है, ठीक है, उस पीएम केयर फंड में से जो भी पैसा है वो इस्तेमाल किया जा रहा है बच्चों को सपोर्ट करने का, बच्चों की एजुकेशन के ऊपर फोकस किया जाएगा, प्लस आगे बच्चों के फ्यूचर के ऊपर भी पूरी तरह से फोकस करने की बात की जा रही है। ओके, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको ये देखने को मिल जाएगा, अगेन ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पे चर्चा हो रही है कि 2020 में, साल 2020 में भारत ने लगभग 557, 557 नई प्रजातियों को एक तरीके से ऐड किया है अपने फॉनल वेल्थ के अंदर। मतलब जो जानवरों की प्रजातियां हैं उन जानवरों की प्रजातियों के अंदर लगभग 557 नई प्रजातियां ऐड हुई हैं। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। ये साल 2020 के अंदर ये सब कुछ हुआ है। ये रिपोर्ट दी गई है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। तो यहाँ पर जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बताया कि इंडिया ने लगभग 557 नई स्पीशीज़ को ऐड किया है अपने फौना वाले लिस्ट के अंदर, अपनी जो जहाँ पर नई नई प्रजातियाँ पाई गई हैं उसके अंदर, और जिसमें से जो 407 नई स्पीशी हैं आपको ध्यान रखना है। और एक तरीके से यहाँ पे बोला गया जो 150 हैं, एक तरीके से न्यू रिकॉर्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद ये सब रिवील करा गया है, एक एनिमल डिस्कवरी 2021 का डॉक्यूमेंट पब्लिश हुआ था उसके अंदर, और ये सब चीज़ें बताई गई हैं जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। तो सबसे पहली चीज़ आपको समझना होगा ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, उसके बाद हम लोग और आगे चीज़ों को समझने वाले हैं। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को एग्जैक्टली यहाँ पर ZSI भी बोला जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ministry of environment and forest के अंडर में आता है। इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1916 के अंदर में। ओके, ये एक ऐसा सेंटर है जो कि काम करता है, जो भी ये जानवर हैं इनका सर्वे करता है, फॉनिस्टिक सर्वे किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज यहाँ पर गेन करने की बात की जाती है। इस जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर आपको कोलकाता के अंदर देखने को मिल जाएगा। 16 रीजनल स्टेट्स हैं इसके, वो अलग अलग जगह पर लोकेटेड आपको देखने को मिल जाएंगे पूरे देश भर में। उसके बाद यहाँ पर यही मतलब था, आपको समझ में आ गया होगा। अब जो ये नंबर ऑफ नई नई स्पीशीज़ पाई गई हैं, इसके साथ इंडिया के अंदर आज के टाइम पर टोटल कितनी प्रजातियाँ हो चुकी हैं, तो वो हैं 1,02,718, मतलब 1,02,718 स्पीशीज़ आपको देखने को मिल जाएंगे ये नई स्पीशीज़ को जोड़ने के बाद। ओके, इसमें बोला गया जो सबसे स्पेशल स्पीशीज़ है, तो यहाँ पे ध्यान रखना है जो सबसे स्पेशल वाली जो स्पीशी है, इंटरेस्टिंग स्पीशी है, उसको नाम दिया गया है त्रिमेरोसोरस सलाजर। ठीक है, ये आपको एक स्नेक देखने को मिल जाएगा ग्रीन कलर का, ये वो जो पिक्चर के अंदर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर इसी को लेकर ये चर्चा की गई है। ये सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्पीशी है। उसके बाद और भी स्पीशीज़ के नाम लिए गए हैं, बट अभी आपको ध्यान देना है, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि इंडिया ने लगभग 2020 के अंदर इतने सारे अपने फॉनल स्पीशी को ऐड किया था। उसका एक छोटा सा आर्टिकल है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है। जो मिनिस्ट्रीज उन्होंने एग्री किया है कि लगभग 7 हिमालयन हाइडल प्रोजेक्ट्स को अलाउ करने वाले हैं, उसके बारे में एक छोटी सी आर्टिकल दे रखा है। यहाँ पर कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि हम लोग अभी लिख कर रख सकें या नोट डाउन करके रख सकें, जहाँ से हमसे क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको हम लोग इस वजह से स्किप कर रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, फिर पेज नंबर 12, ये दोनों एडवर्टीजमेंट से भरे हुए पेज हैं, इनको आप लोग टोटली स्किप कर सकते हो। उसके बाद आएंगे पेज नंबर 13 के ऊपर, और यहाँ पर आता है एक आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट। ठीक है, दोनों ही आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले चर्चा हो रही है जो बाइडन के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया, we will hunt you down, Biden warns Afghan airport attackers. अब यहाँ पर क्या है मतलब, तो अब आपको समझना होगा।
सबसे पहली बात, अफगानिस्तान के अंदर अभी एक बॉम्ब अटैक हुआ, कल हमने डिस्कशन किया था, एक काफ़ी भारी भरकम बॉम्ब अटैक हुआ, दो बॉम्ब अटैक हुए हैं एयरपोर्ट के बाहर और उस बॉम्ब अटैक की वजह से बहुत सारे लोगों की जान गई है। बहुत सारे लोगों के साथ साथ उसके अंदर अफगान्स हैं, तालिबानी भी हैं, साथ साथ तेरह अमेरिकन सोल्जर्स भी हैं जिनकी इसके अंदर जान गई है। ओके, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए जो बाइडन के ऊपर बहुत सारे यहाँ पर ए, मतलब इल्ज़ाम भी लग रहे हैं कि यहाँ पर जो बाइडन की सबसे बड़ी गलती है। जो बाइडन को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी किया जा रहा है क्योंकि यहाँ पर बोला गया है जो बाइडन ने एक तरीके से जो जल्दबाजी मचाई है, एक तरीके से जो तालिबानी को निकाल वो सॉरी जो यहाँ पर अपने यूएस के फोर्सेस हैं उनको वहाँ से विड्रॉ करने में जो जल्दबाजी मचाई है वो सबसे ज़्यादा गलत काम है, क्योंकि इसी की वजह से जो आज के टाइम पर अफगानिस्तान के अंदर लोग परेशान हो रहे हैं वो इन्हीं कारणों की वजह से हो रहे हैं। और आज के टाइम पर हम लोगों ने देखा कि लोग कितना परेशान हो रहे हैं, इनफैक्ट लोग वहाँ से भाग रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर से क्योंकि वो लोग नहीं चाहते कि तालिबान के अंडर में रहें। ओके, नाउ इन सब चीज़ों को देखते हुए अभी एक अटैक हुआ, तो जिन्होंने भी जिन्होंने भी अटैक किया है, ठीक है, अटैक करने के पीछे कौन है अभी मैं आपको आगे भी बताऊंगा, ठीक है, और वो जो अटैक करने के पीछे है ना प्लस तालिबान है, इन दोनों के बीच में विवाद चल रहा है। मतलब जो ये मुद्दा है ये इंटरेस्टिंग पे इंटरेस्टिंग होता जा रहा है कि पता नहीं क्या होगा यार। तो यहाँ पे आप देख पाओगे बोला ये गया है कि जो बाइडन ने बोला कि देखो हम लोग अब एक तरीके से जो भी है उसके खिलाफ स्टेप उठाएंगे, जो एयरपोर्ट अटैकर्स हैं जिन्होंने अटैक किया है उसके खिलाफ स्टेप उठाएंगे, क्योंकि इस अटैक के अंदर बहुत सारे अमेरिकन सोल्जर्स भी हैं प्लस और बहुत सारे लोग भी हैं जो कि मारे गए हैं। प्लस यहाँ पर जो बाइडन ने जो भी यहाँ पर जब अपनी स्पीच दे रहे थे, जो भी बोल रहे थे, उसमें यह भी बोला कि डेफिनेटली अभी जो इकतीस अगस्त है तब तक जो है यूएस अपने सारे सोल्जर्स को विड्रॉ करने वाला है। इसका एंड काफ़ी खतरनाक हुआ है, ठीक है। ये जो डिस्प्यूट शुरू हुआ था, ये जो विवाद बीस साल पहले शुरू हुआ था, ये जो वॉर यहाँ पर बीस साल पहले शुरू हुई थी, इसका एंड काफ़ी खतरनाक सा हुआ है और इनफैक्ट यहाँ पर यूएसए हारता हुआ ही नज़र आया है। तो यहाँ पर यूएसए ने भी घुटने टेक दिए हैं तालिबान के आगे और यहाँ पर आप देख पाओगे निकल ही रहे हैं, साथ साथ काफ़ी परेशान होकर निकल रहे हैं। प्लस यहाँ पर जो बाइडन के साथ बहुत कुछ आज के टाइम पर देखने को मिल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हैं ये। प्लस आने वाले टाइम पर हम लोग देख सकते हैं क्या जो बाइडन अपनी प्रेसिडेंसी को रिज़ाइन करते हैं, ठीक है, हो सकता है यहाँ पर रिटायर हो जाएं, जो कमला हैरिस है उनको यहाँ पर प्रेसिडेंट बना दें। तो ये सब कुछ भी देखा जा सकता है क्योंकि आज के टाइम पर इनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बन चुका है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आज के टाइम पर नज़र आएंगी। ओके, अगला आर्टिकल में हम लोग बात करेंगे जो अभी काबुल पर ब्लास्ट हुआ है, ठीक है, अफगानिस्तान के अंदर जो एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ है उसके पीछे कौन है, तो उसके पीछे I S K P. अब ये क्या है, तो यार ये है इस्लामिक स्टेट, ठीक है, खोसारन प्रोविंस, ठीक है, Islamic State of Khorasan province यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगेन यहाँ पर एक और टेररिस्ट, ठीक है, तो एक और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसके साथ तालिबान दूसरी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, तो दोनों के बीच में यहाँ पर डिस्प्यूट भी है। तो यहाँ पर हम लोग समझेंगे यह अटैक क्या तालिबानों ने करवाया है, तो नहीं, यहाँ पर यह अटैक तालिबान के द्वारा नहीं किया गया है, तो आपको ध्यान देना है। इनफैक्ट तालिबान के पास तो खुद एक फ़ोन कॉल आया था कि यह अटैक होने वाला है, अटैक नहीं, यहाँ पर इनको वार्निंग मिली थी कि देखो कोई भी अटैक हो सकता है, तो उसके तुरंत ही बाद कुछ टाइम बाद ये अटैक हुआ।
इसके पीछे यहाँ पे बोला जा रहा है, इसके पीछे हाथ है I S K P का, ठीक है, या फिर हम लोग इसको I S I S K भी बोलते हैं, ठीक है, खोसारन, तो आपको ध्यान रखना है, खो, सॉरी खोसारन बोला हूँ, खोरासन, ठीक है, खोरासन प्रोविंस के ये लोग आपको देखने को मिलेंगे। खोरासन प्रोविंस कहाँ पर है अभी मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा, बट अभी हम लोग जो चीज़ें कवर कर रहे हैं उसके ऊपर फोकस करते हैं। खोरासन प्रोविंस जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहा है, बहुत सारी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर काम किया है। इन लोगों की एक आइडियोलॉजी है, इन लोगों की आइडियोलॉजी यह है कि हम लोग जिहाद को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें, सभी जगह पर जिहाद होना चाहिए, ठीक है। तालिबान तो चलो यहाँ पर अफगानिस्तान की तक की बात करता है कि चलो अफगानिस्तान पर कंट्रोल रहेगा, लेकिन ये जो खोरासन वाले लोग हैं, ये जो I S Khorasan है, ये जो टेररिस्ट हैं, ये चाहते हैं पूरे दुनिया भर पर ये सारी चीज़ें लागू हों, दुनिया भर पर इनका कंट्रोल रहे, इनका यहाँ पर ये एक आइडियोलॉजी बनी पड़ी है। इसको बोलते हैं हम लोग Islamic State of Khorasan province. Okay, आपको ध्यान रखना है। अब इन दोनों, पहले तो देखो ये सब एक ही थे, यहाँ पर क्या हुआ, तालिबान के साथ इतना विवाद कैसे हो गया, तालिबान के अगेंस्ट में ये लोग क्यों हैं, तो हम लोग इसको समझेंगे। यहाँ पे बॉम्ब अटैक क्यों करा है इसको हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पर देखो पहले ही पहले ही बहुत सारे बहुत कुछ हो चुका है। छब्बीस अगस्त की बात है, अब लगभग आप कह सकते हो तालिबान ने काबुल को पूरी तरह से कैप्चर कर लिया था। उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर कैप्चरिंग करने के बाद जो तालिबान की सॉरी अफगानिस्तान की सिचुएशन है उसके बारे में डिस्कशन हुआ, यूएस जो है अपने जवानों को वहाँ से निकाल रहा है, ये सब कुछ देखने को मिल रहा है। लेकिन क्वेश्चन यह है कि अभी जो ये ब्लास्ट हुआ है इसको I S K P यानी जो ये खोरासन प्रोविंस वाले लोग हैं, इन्होंने यहाँ पर ये Islamic State of Khorasan province है, इन्होंने ये अटैक क्यों किया? क्योंकि आज के टाइम पर ये केपी मैं आपको बोल दे रहा हूँ, ठीक है, मैं केपी बोलूँगा तो ये जो केपी है ये अगेंस्ट में आज के टाइम पर तालिबान के, क्यों? क्योंकि यहाँ पर केपी की जो आइडियोलॉजी है वो है जिहाद को फैलाना। जिहाद को फैलाना मतलब इनका मेन फोकस ये है कि इस्लाम की कोई यहाँ पर इस्लाम के अगेंस्ट में ना हो, इस्लाम की बुरा बुराई ना करे, ठीक है, इस्लाम को यहाँ पर एक तरीके से काफ़ी आगे ये लोग रखते हैं, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर वेस्टर्न जो कल्चर है उससे काफ़ी ज़्यादा नफरत करते हैं, अमेरिका के पूरी तरह से अगेंस्ट में है ये जो खोरासन प्रोविंस वाले हैं, अमेरिका के बिल्कुल टोटली अगेंस्ट में है, ठीक है। और इस्लाम का कोई यहाँ पर एक तरीके से इसका आ, आ, मतलब ये जो भी है प्रॉपरली फॉलो करे, ये सारी चीज़ों के ऊपर यहाँ पर फोकस करते हैं ये लोग। तो क्या है, इसी टाइप का यहाँ पर ये जिहाद फैलाना चाहते हैं। लेकिन आज के टाइम पर हो क्या रहा है, तालिबान भी जब ऐसी मतलब सेम सी आइडियोलॉजी तालिबान की देखने को मिल जाएगी, लेकिन तालिबान जो है आज के टाइम पर शांति की तरफ बढ़ चुका है, ठीक है। मतलब क्या है कि अमेरिका के साथ इन्होंने पीस डील करी, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि पीस डील करी, फिर उसके बाद यहाँ पर आज के टाइम पर अपनी गवर्नमेंट वगैरह बना रहे हैं, प्लस जो है यूएसए के साथ इन्होंने काफ़ी हद तक बातचीत करी है। तो जब बातचीत करी है उसी को लेकर ये जो खुरासान प्रोविंस वाले हैं काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। इन्होंने बोला ये हमारी कैटेगरी के हैं ही नहीं, ठीक है, हम लोग चाहते हैं जिहाद फैलाना, हम लोग चाहते हैं कि इस्लाम सब जगह एक्सेप्ट किया जाए, ये लोग हमारी कैटेगरी नहीं है, पीस डील कर रहे हैं यूएसए के साथ, हमें वेस्टर्न कल्चर से नफरत है, ये अपने रिलेशन बढ़ा रहे हैं यूएसए के साथ। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो इसी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो आज के टाइम पर तालिबान के अगेंस्ट में देखने को मिल जाएगा ये खोरासन प्रोविंस, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद खोरासन प्रोविंस के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो कि अलग अलग जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उससे ज्वाइन कर चुके हैं। इनफैक्ट तालिबान के बहुत सारे लोग भी जाकर खोरासन प्रोविंस को ज्वाइन कर चुके हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि वो लोग भी नहीं मतलब जिहाद को ही फैलाना चाहते हैं। उसके बाद जो पाकिस्तान के अंदर तहरीक बैक वाला जो ये देखने को मिल जाएगा, तहरीक तालिबान पाकिस्तान भी देखने को मिल जाएगा, और भी बहुत सारी लश्कर तैयबा देखने को मिल जाएगा, जमात उद्दावा देखने को मिल जाएगा, हक्कानी नेटवर्क देखने को मिल जाएगा। ये सारी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन एक से बढ़कर एक हैं, ठीक है। ये सब के लोग आज के टाइम पर आप देख पाओगे, बहुत सारे लोग हैं जो कि इस इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, इस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में देखने को मिल जाएंगे। अभी मैं आपको एग्जैक्टली और बताता हूँ ये जो I S I S के है ये एग्जैक्टली क्या है। देखो इसका जो नाम है अलग अलग नाम बोला गया है, इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस भी बोला गया है, I S I S के भी बोला गया है, I S के भी बोला जा रहा है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ना। ये जो I S I S Khorasan है ये एक टेरर ग्रुप है जिसको बनाया गया था 2015 में। 2015 में इसको बनाया गया एक पाकिस्तानी नेशनल और जो फॉर्मर कमांडर था, कौन था वो, तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान, इसके द्वारा यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो इस टेरर ग्रुप को बनाया गया था। आज के टाइम पर जो इसका स्टेटस है वो काफ़ी बड़ा देखने को मिल जाएगा। ये जो खुरासन प्रोविंस वाले लोग हैं इनका जो लिंक है वो अलकायदा से भी देखने को मिला था। इनफैक्ट यहाँ पर यूएसए ने इनकी धज्जियाँ भी एक बार उड़ा चुका है। लगभग 2017 की बात है, मेरे ख्याल से मुझे याद नहीं आ रहा है, एक बार अटैक वगैरह हुआ था जहाँ पे पहाड़ियों में दुबके हुए वहीं पर ही, ठीक है, जहाँ पर आज के जहाँ पर उसामा बिन लादेन दुबका हुआ था, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि इन लोगों को एक बार इन लोगों की बुरी हालत भी हो चुकी है, लेकिन आज के टाइम पर ये वापस से इनकी जनसंख्या बढ़ चुकी है, लगभग सात से आठ हज़ार बोला जा रहा है कि ये लोग इकट्ठे हो चुके हैं। ओके, अब ये कौन से एरिया में आज के टाइम पर हैं तो इनके बारे में बताता हूँ मैं। तो ये जो खुरासन प्रोविंस है ना, ये इसको रा, राजावी खुरासन बोला गया है, ये ये वाला एरिया है, ठीक है। यहाँ पर आपको ईरान वाला एरिया देखने को मिल जाएगा, इधर अफगानिस्तान वाला एरिया देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ टू द पॉइंट ये है, इधर आपको इंडिया का मैप देखने को मिल जाएगा, ऊपर पाकिस्तान, इधर अफगानिस्तान, इधर तुर्कमेनिस्तान, इधर ईरान, और यहाँ पर जो ये वाला रेड वाला जो बाउंड्रीज बनाई है ये ही अंदर ये खुरासन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी एरियाज़ के अंदर यहाँ पर पाए जाते हैं। और यहाँ पे आप कह सकते हो ईरान का थोड़ा सा एरिया, इधर तुर्कमेनिस्तान का थोड़ा सा एरिया, इधर अफगानिस्तान का थोड़ा सा एरिया पड़ जाता है। तो ये सब साथ में मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यही बोला गया है राजावी खोरासन। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो अगला आर्टिकल होगा इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पर बात करी गई है जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, इनका मेन मकसद है जो हार्वेस्ट ट्रेड पैक्ट है इसको एक तरीके से आगे लेकर चलना। दिसंबर तक जो है यहाँ पर ये हार्वेस्ट ट्रेड पैक्ट की तरफ आगे बढ़ेंगे, यानी कि जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसके अंदर दोनों आगे बढ़ने वाले हैं। ट्रेड मिनिस्टर ऑफ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों ने एग्री कर लिया है कि यहाँ पर व्यापार को लेकर काफ़ी हद तक बातचीत होगी, व्यापार को लेकर नेगोशिएशन होने वाला है। दोनों का मेन मकसद यही है कि अर्ली हार्वेस्ट पैक्ट हो जाए दिसंबर तक, ज़्यादा से ज़्यादा इससे जो गुड्स एंड सर्विस हैं वो यहाँ पर एक दूसरे कंट्रीज़ में व्यापार होते हुए नजर आएंगे। तो इसके बारे में यहाँ पर फोकस किया गया है। ओके, बढ़ते हैं एडिटोरियल सेक्शन पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो आज सैटरडे है, सैटरडे में वैसे भी एडिटोरियल कम आते हैं, बट मेन फोकस आज के टाइम पर हमारे तीन एडिटोरियल पर रहने वाला है। तीन एडिटोरियल हमारे इंपॉर्टेंट है। पहला एडिटोरियल यह है, नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के बारे में डिस्कशन होगा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी नौ जजेस को चूज़ किया गया है, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की जाएगी, किस माध्यम से किया गया है।
उसके बाद एट द लास्ट, अरे यार अफगानिस्तान के जो बॉम्ब ब्लास्ट है उसके बारे में बात की गई है, इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान क्या है उसके बारे में चर्चा की गई है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पे समझेंगे, सबसे पहला आर्टिकल हमारा आता है asset monetisation execution is the key. यहाँ पर जो ऑथर साहब हैं टी टी राममोहन जी, इनका कहना यह है जो एसेट मोनेटाइजेशन वाला प्लान है, चलो सही है, ठीक है, यहाँ पर हम लोग काफ़ी हद तक पैसा कमाने वाले हैं, सरकार को कमाने वाली है तो सही है, लेकिन यहाँ पर क्या है, एग्जीक्यूट करना इज़ द मेन पॉइंट. आप इस प्लान को कैसे एग्जीक्यूट करते हो, यहाँ पर आपको एसेट मोनेटाइजेशन मॉनिटरिंग अथॉरिटी की भी ज़रूरत है जो कि इन चीज़ों को मॉनिटर करेगा। ऐसा ना हो करप्शन भरपूर हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर मॉनिटर करने के लिए भी आपको चीज़ों को चाहिए पड़ेंगी। अब यहाँ पर क्या है, इसको हम समझेंगे अपने एक तरीके से, अलग तरीके से आपको मालूम होगा। यहाँ पर मैं आपको डेली बेसिस पर कुछ अलग तरीके से नोट्स वगैरह भी प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, ये आर्टिकल होगा जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। जीएस पेपर थ्री आपका इकोनॉमी के अंदर आता है, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स दे रखे हैं जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपका, सॉरी, जहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो, जो कि सिलेबस का आपका पार्ट है। Mobilisation of resources, fiscal policy, government policies and interventions, ये सब आपको अपने सिलेबस के अंदर देखने को मिल जाएगा। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में हमारी भारत सरकार ने लॉन्च किया है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन और इसका जो मेन टारगेट है वो आने वाले चार साल के अंदर छः लाख करोड़ रुपए कमाने का टारगेट है। अब हम चर्चा करेंगे ये नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन क्या है। इसका मेन मकसद है जो ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स हैं ना, उनको एक तरीके से एक यहाँ पर उनको प्राइवेट सेक्टर के साथ एंगेज करना। अब ये ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स क्या होते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है दो टाइप के प्रोजेक्ट्स होते हैं, एक होते हैं ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स और दूसरे होते हैं ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स। जो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स होते हैं यहाँ पे क्या होता है, ये एक इन्वेस्टमेंट है जो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर होता है, यहाँ कि आप, आपको इन्वेस्टमेंट करना है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर, ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के साथ साथ इन्वेस्टमेंट करना या फिर कुछ ही ऐसा जो स्ट्रक्चर वगैरह है कि जहाँ पर पहले कुछ भी नहीं था, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर आप कह सकते हो नई चीज़ पर इन्वेस्टमेंट करा जा रहा है। उसके बाद जो ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट क्या है, ये कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनको मॉडिफाई किया जा रहा है, अपग्रेड किया जा रहा है, उनको ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट बोला जाता है। एग्जाम्पल के समझते हैं, एग्जाम्पल लेकर मान लो यहाँ पर एक बिल्डिंग है, ठीक है, एक घर है। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, ये पूरी की पूरी एक तरीके से आ, मतलब अब यहाँ पर ये पूरा का पूरा सिर्फ लैंड पड़ा है हमारे पास। अब लैंड के ऊपर बिल्डिंग बना रहे हैं हम लोग, तो एक फ्लोर बन गया है, ठीक है, एक फ्लोर बन गया। अब लैंड के ऊपर जब बिल्डिंग बना रहे हैं, ठीक है, अभी सिर्फ हमारे पास ये पूरा का पूरा क्या पड़ा है, लैंड पड़ा है। तो ये जो पूरा लैंड होगा ना, ये अब यहाँ पर जो हम इन्वेस्टमेंट लगाने वाले हैं वो कौन सा इन्वेस्टमेंट होगा, वो होगा ग्रीन फील्ड। ओके, आपको ध्यान रखना है ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट होगा, जहाँ शुरू से लेकर इन्वेस्टमेंट होने वाला है, यहाँ पर प्रीवियस कुछ भी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, दूसरा जो कौन सा होता है वो ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट होगा। ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट में क्या होगा, ये बिल्डिंग है, इसका एक फ्लोर बन चुका है, दो फ्लोर बन चुका है, अब यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं हम लोग तीसरा फ्लोर बनाने के लिए, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ मॉडिफाई और अपग्रेड किया जा रहा है। तो यहाँ पर क्या है, वो होता है ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट। तो ये सारे ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने वाले हैं, तो आपको ध्यान रखना है। आई होप आपको ग्रीन फील्ड वर्सेस ब्राउन फील्ड दोनों समझ में आ गया होगा। तो सरकार का यहाँ पर जो मेन फोकस रहने वाला है वो है ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट के ऊपर। बहुत सारे जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं वो आज के टाइम पर एंगेज होंगे और यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करेगी। देखो सरकार के पास यहाँ पर रेवेन्यू राइट्स हैं, यहाँ पर सरकार जो है सर, पैसा जहाँ पर जनरेट करने वाली है, किसी भी चीज़ की ओनरशिप जो है वो किसी को देगी नहीं, सारी ओनरशिप सरकार के पास ही रहेगी। इसका मतलब क्या है? अब इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमारी गवर्नमेंट है वो बहुत कुछ बेचने वाली है। अब वो बेचेगी कैसे तो मैं आपको समझाता हूँ। मान लो बहुत सारे एसेट्स होते हैं, सरकारी एसेट्स होते हैं, ठीक है। सरकारी एसेट्स कैसे कैसे, इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हो गवर्नमेंट के बहुत सारे एसेट्स हो जाते हैं, जैसे नेशनल हाईवे हो गया, रेलवे एसेट्स हो गया, पावर ग्रिड्स हो गया, नेचुरल गैस पाइपलाइन हो गया, B P C L, B E M L, S C I, telecom, airport, sports, warehouses, mining, stadium, railway, highway, ये सब चीज़ें भी हो गई। तो ये सब क्या है, ये सब सरकारी एसेट है। अब सरकार क्या करेगी, इन सारे एसेट को प्राइवेट सेक्टर को दे देगी। किसको? प्राइवेट सेक्टर को दे देगी। लेकिन आपको ध्यान रखना है कुछ समय के लिए, हमेशा के लिए नहीं। जो ओनरशिप है वो गवर्नमेंट के पास ही रहेगी। जब हम कुछ समय के लिए प्राइवेट सेक्टर को देंगे, मान लो 10 साल के लिए, 15 साल के लिए प्राइवेट सेक्टर को दे दिया है, उसको यहाँ पर ये नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के अंदर बोला गया है। ओके, तो आपको ध्यान रखना कोई ऐसी पाइपलाइन वाली चीज़ यहाँ पर पाइप वाली, पाइप से रिलेटेड कुछ नहीं है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मोनेटाइजेशन के ऊपर फोकस किया गया है, पैसा कमाने के ऊपर फोकस किया गया है। मोनेटाइजेशन मतलब पैसे को बनाना, डीमोनेटाइजेशन पैसे को ख़त्म करना। आपको मालूम होगा पहले डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो वहाँ पे पैसा जो 1000 के नोट हैं, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो 500 के नोट थे, उनको हटा दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। लेकिन मोनेटाइजेशन का मतलब यहाँ पर पैसे को बना रही है सरकार। वो कैसे बना रही है? प्राइवेट सेक्टर को अपने सरकारी जो एसेट है, सरकारी पूंजी है, वो देगी और पैसों में देगी। फॉर एग्जाम्पल, अभी भी एग्जाम्पल लेकर हम समझेंगे, मान लो सरकार का एक हाईवे है, अब हाईवे सरकार यहाँ पे कह रही है कोई भी प्राइवेट कंपनी आए इसको खरीद ले। तो कोई मान लो यहाँ पर प्राइवेट कंपनी आ गई, प्राइवेट कंपनी बोल आ गई, कह रही चलो हमें 10 साल के लिए हाईवे दे दो। कितने साल के लिए? 10 साल के लिए हाईवे दे दो। सरकार ने बोला ठीक है 10 साल के लिए ले लो, हमें आप इसके बदले में 50,000 करोड़ रुपए दे दो। ठीक है, एग्जाम्पल ले रहे हैं, 50,000 करोड़ रुपए दे दो। प्राइवेट सेक्टर मान गया, चलो ठीक है 50,000 करोड़ रुपए ले लो, 10 साल के लिए जो ये हाईवे हो गया ये प्राइवेट सेक्टर के हाथ में आ गया है। तो यहाँ पर ये है नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान। ओके, तो ये होने वाला है, सरकार के पास पैसे भी आ गए, ओनरशिप भी सरकार के पास है, तो 10 साल के बाद ये वापस से जो ये हाईवे है वो किसके पास आ जाएगा, गवर्नमेंट के पास आ जाएगा। और सर गवर्नमेंट ने जो है इसके पैसे भी कमा लिए। अब आपको कहोगे, कहोगे कि प्राइवेट सेक्टर को तो इससे नुकसान हो जाएगा, प्राइवेट सेक्टर ने क्या किया, हाईवे लेकर रख दिया। तो भाई हाईवे लेकर प्राइवेट सेक्टर ने इससे 50,000 करोड़ से भी ज़्यादा पैसे कमाने का एक गोल रख लिया। कैसे? यहाँ पर हाईवे पे जो टोल टैक्सेस वगैरह है वो सब सरकार, वो प्राइवेट सेक्टर ले रहा है, ठीक है। जो टोल वगैरह है वो सब पैसे यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर ले रहा है। टोल के बाद यहाँ पर रेस्टोरेंट खोले जा सकते हैं, मॉल्स खोले जा सकते हैं, नया नया डेवलपमेंट करे जा सकते हैं इस हाईवे के ऊपर, नई नई चीज़ें बनाई जा सकती है। वहाँ से क्या होगा, प्राइवेट सेक्टर और भी पैसा कमा सकता है। ओके, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ये चीज़ होने वाली है। तो मेन फोकस यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर रहने वाला है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर एक तरीके से प्राइवेट को दी जाएगी कुछ साल के लिए और उनसे पैसा कमाया जाएगा। और आने वाले साल में, मतलब आने वाले 4 साल में लगभग 6 लाख करोड़ रुपए कमाने का यहाँ पर पूरा पूरा फोकस रख रखा है हमारी गवर्नमेंट है। ओके, तो यह है national monetisation pipeline. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं, जितनी भी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, जितना आर्टिकल के अंदर लिखा हुआ है, ये सब कुछ क्लियर कर दिया है।
क्वेश्चन यह है कि इसको किस तरीके से आप लोग एग्जीक्यूट करते हो या प्लान को आप किस तरीके से आगे लेकर चलते हो, ठीक है। इसके ऊपर मेन फोकस है, क्या ये प्लान आगे रहने वाला है, सही से चलेगा या नहीं। देखो ये प्लान सही है लेकिन यहाँ पर आपको एग्जीक्यूट उसको इम्प्लीमेंट लागू सही से करना पड़ेगा, इसके ऊपर यहाँ पर फोकस किया गया है। उसके बाद जो अगला आर्टिकल है वो बात करता है फाइल टू द नाइन्स। आपको मालूम होगा अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के अंदर नौ जजेस को चूज़ किया गया है, ठीक है। नौ जजेस को एक तरीके से यहाँ पर अपॉइंट किया गया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अब क्वेश्चन यह है, ये जो नौ जजेस हैं इनके अंदर यहाँ पर एक आप कह सकते हो फोकस ये भी रखा गया है कि रखा गया है कि आने वाले टाइम पर हो सकता है हमारी जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, वो एक तरीके से एक महिला बन सकती हैं, क्योंकि पहले यहाँ पर आज से अभी तक जो पूरा इतिहास रच चुका है वहाँ पर कोई भी एक तरीके से महिला नहीं बनी है अभी तक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे फोकस इस बार रख ये किया जा रहा है आने वाले टाइम पर जो हमारी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो एक फ़ीमेल भी हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इनका नाम है जस्टिस बी वी नागरत्न, ठीक है। यहाँ पर इनका नाम लिया जा रहा है कि आने वाले टाइम पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाएंगी, फर्स्ट वुमेन ऐसी बनकर निकल कर आएंगी। तो यहाँ पर इसके बारे में ये चीज़ें हो सकती हैं, बट अभी के लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर नौ जजेस को अपॉइंट किया गया। तो क्वेश्चन ये है, इन जजेस को अपॉइंट करा कैसे गया होगा, कैसे करते हैं अपॉइंट, तो यहाँ पर इसके ऊपर ये आर्टिकल, इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। तो सबसे पहली बात आपको ध्यान रखना है, जजेस को अपॉइंट करने के लिए कॉलेजियम सिस्टम की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक कॉलेजियम सिस्टम है जो कि जजेस को अपॉइंट करता है। यह आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू जुडिशरी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, आपके सिलेबस का पार्ट है। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम सिस्टम है यहाँ पर इसके द्वारा रिकमेंड किया गया गवर्नमेंट को नौ जजेस के नाम कि नौ जजेस को अपॉइंट किया जाएगा एज अ सुप्रीम कोर्ट के जज। तो नौ जजेस को अपॉइंट किया गया, लेकिन यहाँ पर पूरा फोकस किसका था, कॉलेजियम सिस्टम का था। क्वेश्चन यह है कॉलेजियम सिस्टम क्या है। देखो कॉलेजियम सिस्टम बहुत पहले से चल रहा है, इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, कैसे ये पैदा हुआ। तो अब देखो पहले क्या हुआ करता था, आपको ध्यान रखना है कि मान लो कोई किसी भी जज का अपॉइंटमेंट करना है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई भी जज को अपॉइंट करना है, ठीक है, या फिर किसी जज का ट्रांसफ़र करना है, तो उसके लिए आपको कॉलेजियम सिस्टम की ज़रूरत होती है, ठीक है। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कॉलेजियम सिस्टम की ज़रूरत होती है। तो कॉलेजियम सिस्टम को कैसे बनाया गया, पहले तो यहाँ पर क्या होता था, पहले यहाँ पर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, ठीक है, आज के टाइम पर जैसे हमारे सी जी आई हैं एन वी रमन साहब, तो क्या होता था कि अगर आप लोगों को किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट करना है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का रिकमेंडेशन की ज़रूरत थी। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अकेले ही यहाँ पर अब रिकमेंड कर सकते थे जो भी यहाँ पर जज बनना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का उसको, ठीक है, या फिर ट्रांसफ़र होना चाहिए, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अकेले ये काम करते थे। लेकिन क्या हुआ, नाइनटीन नाइन्टी थ्री के अंदर एक सेकेंड जज का केस हुआ। इसके अंदर यहाँ क्या बोला गया, जो सुप्रीम कोर्ट है इसने यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर दिया। अभी तक सब कुछ किसके हाथ में था, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के हाथ में था। लेकिन अब बोला गया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ साथ यहाँ पर दो और सीनियर जज होंगे, तो तीन लोग यहाँ पर होने वाले हैं। तीन लोग के साथ मिलकर डिस्कशन होगा, उसके बाद ये आपस में बातचीत करने के बाद किसी जज को अपॉइंट करेंगे एज अ सुप्रीम कोर्ट का जज। ओके, उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, आने वाले टाइम पर थ्री जज का आया, थ्री जज केस आया। इसमें क्या करा गया, इसमें ये क्या गया यार, तीन लोग भी काफ़ी नहीं है, दो लोग को और डाला जाएगा, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पर चार सीनियर जज हो गए और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए। तो आपको ध्यान रखना है एक सीजेआई हो गए और चार सीनियर जजेस थे, तो कुल मिला के यहाँ पर पाँच लोग हैं। और आज के टाइम पर भी जो कॉलेजियम सिस्टम है इसके अंदर टोटल पाँच लोग आपको देखने को मिल जाएंगे। ये पाँच लोग आपस में मिलकर क्या करते हैं, कंसल्ट करते हैं, आपस में बातचीत करते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर किसी भी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जज को वो अपॉइंट करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है सुप्रीम कोर्ट के जज कैसे अपॉइंट किए जाते हैं, कॉलेजियम सिस्टम के थ्रू अपॉइंट किए जाते हैं। कॉलेजियम सिस्टम के अंदर पांच लोग देखने को मिल जाएंगे, एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, बाकी चार जो है वो सीनियर जजेस हैं। गवर्नमेंट का रोल बहुत कम है, गवर्नमेंट का लिमिटेड रोल है। गवर्नमेंट का काम है बस खाली एक इंक्वायरी कंडक्ट करना, और गवर्नमेंट उसको इंक्वायरी को कैसे कंडक्ट करवाती है, वो करवाती है इंटेलिजेंस ब्यूरो के माध्यम से। इंटेलिजेंस ब्यूरो क्या है, तो ये एक reputed established international sorry intelligence agency है। तो आपको ध्यान रखना है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आती है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीजर क्या है, तो यहाँ पर अगर आपको सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट करना है तो उसके लिए प्रोसीजर यह है कि देखो जो भी अदर जजेस हैं, यानी मतलब सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, इनको एक तरीके से अपॉइंट करने के लिए कॉलेजियम सिस्टम वर्क करेगा। इसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, तो chief justice of India consult करेंगे, बातचीत करेंगे बाकी सारे मेंबर्स के साथ, ठीक है, जो चार अदर मेंबर्स हैं, तो आपस में जब बातचीत करेंगे तो एक तरीके से रिपोर्ट तैयार करेंगे। रिपोर्ट तैयार करने के बाद कॉलेजियम सिस्टम उस रिपोर्ट को भेजेगा कहाँ पर, लॉ मिनिस्टर के पास। लॉ मिनिस्टर उस रिपोर्ट को फॉरवर्ड करेंगे प्राइम मिनिस्टर के पास। प्राइम मिनिस्टर सब कुछ देखने के बाद अगर प्राइम मिनिस्टर को सही लगता है सब कुछ, तो प्राइम मिनिस्टर एडवाइस कर देंगे किसको, प्रेसिडेंट को। ओके, फिर प्रेसिडेंट के द्वारा यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट के जज अपॉइंट कर लिए जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। और आपका क्वेश्चन ये होगा, चलो सुप्रीम कोर्ट के जज की बात हो गई, अब यहाँ पर यह भी बता दो हाथों हाथ कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कैसे अपॉइंट किया जाता है। तो जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं वो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं, आपको ध्यान रखना है। तो प्रेसिडेंट तो अपॉइंट करते हैं, साथ ही साथ जो हमारे previous chief justice of India होता है, मतलब कि आज के टाइम पर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो है एन वी रमन साहब। इनसे पहले वाले जो previous chief justice of India हुआ, हुआ करते थे, ये भी अपना रिकमेंडेशन देंगे, ये भी बोलेंगे हाँ इन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बनना चाहिए, इस व्यक्ति को सी जी आई बनना चाहिए। तो यहाँ पर इनको यहाँ पर फोकस किया जाएगा। तो प्रेसिडेंट इन सब चीज़ों को बात को देखते हुए एक नए सी जी आई को अपॉइंट कर लेते हैं, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वही व्यक्ति बनेगा एक तरीके से जिसकी सीनियरिटी लेवल काफ़ी ज़्यादा होगी, काफ़ी ज़्यादा सीनियर व्यक्ति होगा, ठीक है, एक्सपीरियंस वाइज भी और प्लस सीनियरिटी वाइज भी। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखी जाती हैं। ओके, नाउ ये पूरा का पूरा कॉलेजियम सिस्टम है, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन ये है, ये कॉलेजियम सिस्टम के अंदर क्या कोई दिक्कतें नहीं है? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा इनके ऊपर क्रिटिसिज्म भी होता है, बहुत ज़्यादा आलोचना होती है। आलोचना ये होती है कि ट्रांसपेरेंसी नहीं है, अपने आपस में इन्होंने डिस्कस किया, अपने आपस में यहाँ पर जज को चूज़ कर लिया, तो कोई ऐसी ट्रांसपेरेंसी नज़र आती नहीं है। प्लस नेपोटिज्म बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। नेपोटिज्म मतलब अपने रिलेटिव्स को ये लोग आगे बढ़ा रहे हैं, अपने रिलेटिव्स को यहाँ पर ये लोग जज बनाते हुए चले जा रहे हैं, ऐसी सब कुछ देखने को मिल रहा है। प्लस इससे क्या होता है, जो टैलेंटेड जूनियर जजेस हैं वो उनको एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कि इतना मौका मिल, मिल नहीं पाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। ये, ये सब दिक्कतें हैं कॉलेजियम सिस्टम की। आई होप आपको ये कॉलेजियम सिस्टम पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। नाउ यहाँ पर इसी के साथ हमारा लेक्चर होता है समाप्त, क्योंकि ये आर्टिकल जो है दो तीसरा वाला एडिटोरियल अभी हमने डिस्कस किया है अफगानिस्तान के बारे में, जो भी क्राइसिस हुआ है, जो भी बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, किसने करवाया, इस्लामिक स्टेट खुरासान ने, ये सब क्या है, इस सब हमने डिस्कस कर लिया। ओके, नाउ इसके साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। अगला पेज पे आज आज सैटरडे है तो अगले पेज पे कोई एडिटोरियल नहीं आता है, तो आपको ये देख लेना है। ओके, ग्राउंड जीरो का आता है पेपर, तो ग्राउंड जीरो को आप लोग स्किप कर सकते हो। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।